नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज फिर से एक नई क्लास में। आज जो अमित सर की क्लास होगी वो होगी ईसीजी के बारे में। ईसीजी एक कॉमन जांच जिसको सभी लोग जानते हैं या हार्ट की कोई प्रॉब्लम होने पे सभी ये टेस्ट जरूर कराते हैं सबसे पहले। तो क्या है ईसीजी, इसकी बेसिक्स, छोटी छोटी बातें बिल्कुल आज हम अपनी इस क्लास में देखेंगे। अभी आप अपनी स्क्रीन पे एक ईसीजी की नॉर्मल वेव देख रहे होंगे जिसमें आपको पी वेव दिख रहा होगा, फिर क्यू वेव दिख रहा होगा, are wave, S wave, फिर टी वेव दिख रहा होगा। उसके बाद कुछ आपको ड्यूरेशन दिख रहे होंगे, क्यूआरएस ड्यूरेशन दिख रहा होगा, पीआर इंटरवल दिख रहा होगा, क्यूटी इंटरवल दिख रहा होगा, पीआर segment दिख रहा होगा, एसटी segment दिख रहा होगा। इन सभी में जब कोई बदलाव आता है तो वो किन किन परिस्थितियों में बदलाव आता है, इसकी बेसिक बेसिक जानकारी हम अपनी आज के इस क्लास में देखेंगे। या हार्ट की बीमारी के अलावा और भी किन परिस्थितियों में ईसीजी में, इन वेव्स में, इन ड्यूरेशन में बदलाव आ सकता है, ये सारी चीजें हम अपनी आज की इस क्लास में देखेंगे। तो क्लास शुरू करने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब, नीचे रेड में दिख रहा होगा, सब्सक्राइब जरूर कर दें, जिससे कि ऐसी क्लासेस और भी आगे होती रहेंगी, आपको तुरंत ये क्लासेस मिलती रहे। और यदि आपको इस क्लास या पुरानी कोई भी क्लासेस पे कोई डाउट है, कोई सवाल पूछना चाहते हैं या आगे कोई अलग टॉपिक पे आप क्लास चाहते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स पे कमेंट भी कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास।
चलो स्टार्ट करें। तो बेसिक्स ऑफ ईसीजी, ठीक है। आज बिल्कुल स्मॉल स्मॉल बेसिक्स देखेंगे ईसीजी के कि ईसीजी में करना क्या क्या रहता है। सबसे पहले आते हैं ईसीजी पेपर में। ईसीजी पेपर जो है, ईसीजी पेपर को आप देखेंगे स्पेशल क्वालिटी का पेपर है जो कि बहुत लो वोल्टेज से जो जल जाए, ठीक है। तो जो बॉडी का वोल्टेज है उससे ईसीजी पेपर को जलाया जाता है। उस ईसीजी पेपर से जो जलती है उसके कारण आपको ईसीजी की वेव्स पैदा होती है। तो ईसीजी के पेपर में दो रो होंगी, एक होगी जो कंटिन्यूसली चलता रहेगा वो दिखाता है सेकंड, और जो लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस है वो दिखाती है वोल्टेज। सेकंड्स के पास अपने पास दो ऑप्शन होते हैं, एक होता है पच्चीस एम एम पर सेकंड, एक होता है पचास एम एम पर सेकंड। और वोल्टेज में दो ऑप्शन रहते हैं, टेन और ट्वेंटी। इसके हिसाब से यह है कि जो एक स्मॉल स्क्वायर है, इसमें एक छोटा स्क्वायर है वो दिखाता है पॉइंट जीरो फोर सेकंड के बराबर होता है, और एक स्मॉल स्क्वायर जो होता है पॉइंट वन वोल्टेज।
पॉइंट वन
ठीक।
सेकंड्स का ध्यान रखना क्योंकि सेकंड्स के हिसाब से अपन आगे का सब समझ पाएंगे। अब ईसीजी में करना क्या क्या है अपन को, ईसीजी कोई एक ईसीजी है उसको अपन रीड कैसे करते हैं, तो रीड करने के कुछ स्टेप्स हैं, उस स्टेप बाय स्टेप he read करना पड़ता है। सबसे पहले ईसीजी में देखना पड़ता है रिदम। रिदम मतलब होता है कि ईसीजी में पी क्यू आर एस और टी ये एक रिदम में है कि नहीं, कि हर पी के बाद क्यू आर एस और टी आ रहा है कि नहीं। अगर हर पी के बाद क्यू आर एस टी नहीं आ रहा है तो वो, अगर ये नॉर्मल आ रहा है तो रिदम साइनस बोलेंगे, और नहीं आ रहा तो बोलेंगे इरेगुलर है। ठीक है, हर पी के बाद क्यू आर एस टी आ रहा है कि नहीं आ रहा है ये देखना है। अब इरेगुलर रिदम में क्या क्या हो सकता है, साइनस रिदम तो नॉर्मल होती है, साइनस रिदम में भी एक होता है साइनस अरिथमिया। अरिथमिया मतलब जो अपन नॉर्मल सांस लेते हैं ना, तो जो आर आर इंटरवल है, कभी धड़कन कम हो जाती है, कभी धड़कन तेज हो जाती है। तो ये जरूरी नहीं है कि एक एक जैसी धड़कन हो जाए, धड़कन इरेगुलर दिख रही तो वो साइनस बनी है। एक चीज होती है साइनस अरिथमिया बोलते हैं, ये एक नॉर्मल फिनोमिनन है। जब भी रेस्पिरेटरी अपन नॉर्मल सांस लेते हैं ना तो ये वेरिएशन अपन को दिखता है। अब इरेगुलर रिदम्स में हो सकते हैं, एक एट्रियल फिब्रिलेशन हो सकता है, या सुप्रावेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया हो सकते हैं, वेंट्रिकुलर प्रीमेच्योर कॉम्प्लेक्स और एट्रियल प्रीमेच्योर कॉम्प्लेक्स। ये ऐसी अरिथमिया है, इनमें क्या है, पी के बाद क्यूआरएस नहीं आता है। ठीक, तो सबसे पहले अपन को रिदम देखना है कि साइनस में है कि इरेगुलर में है। सिंपल सा देख लो, उसमें पी के बाद क्यूआरएसटी आ रहा है कि नहीं, अगर आ रहा है तो साइनस है, नहीं आ रहा तो इरेगुलर है। सबसे पहले रिदम देखना है। दूसरे नंबर पे देखना है क्या, रेट।
रेट।
रेट कैसे पता करते हैं?
रेट जितने भी
ठीक है, ये दो आर आर इंटरवल है।
मैंने यही तो बताया।
इन केस अगर साइनस रिदम है, साइनस रिदम है उस केस में रेट देखी जाएगी कब, दो आर आर इंटरवल देख लो, दो आर आर इंटरवल के बीच में जितने भी बड़े बॉक्स हैं उसको तीन सौ से डिवाइड कर दो, है ना, जितने भी बड़े बॉक्स हैं इसमें सिंपल सा रेट है। अगर रिदम साइनस है तो इसको निकालने के लिए आसान तरीका है, लेकिन अगर साइनस नहीं है, इरेगुलर है रिदम, तब कैसे निकालोगे? कोई को पता है कि पेशेंट की रिदम इरेगुलर है तब कैसे निकालोगे आपकी हार्ट रेट?
टेन सेकंड का स्ट्रिप देखो,
उसमें अपन क्या करते हैं, जो पी क्यू एस, ये पी क्या डिनोट करता है, atrial Depolarisation, Q R S denote करता है वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन, और ये डिपोलराइजेशन।
atrial depolarisation.
तो क्यूआरएस मतलब क्यूआरएस डिनोट्स करता है प्रॉपर हार्ट रेट। जब भी ये क्यूआरएस बीट हो, क्यूआरएस आएगी मतलब हार्ट पंप किया है, तो ये बेसिकली डिनोट्स करता है हार्ट रेट। तो जितने भी क्यूआरएस एक सेकंड के एक मिनट के अंदर आएंगे वो आपकी हार्ट रेट हो जाएगी। ठीक है, अब एक मिनट तक तो अपन क्यूआरएस निकाल नहीं सकते हैं, इसमें क्या करेंगे अपन, उसको थोड़ा और कम कर देंगे। कितना कम कर सकते हैं,
सिक्स।
अपन उसको और कम कर सकते हैं, पांच सेकंड कर देते हैं।
पाँच
पांच सेकंड सिंपल सा मेथड है कि पांच सेकंड में जितने भी क्यू आर एस आएंगे उस तो ये अपनी हार्ट रेट आ जाएगी।
बारह से गुणा करते हैं।
इन केस जब हार्ट रेट इरेगुलर चल रही है तो पांच सेकंड मतलब कितने स्क्वायर हो गए। अपन ने देखा था जो इस ईसीजी का वो है स्ट्रिप, उसमें क्या है पच्चीस एम एम पर सेकेंड।
पर सेकेंड।
पच्चीस एम एम मतलब क्या हो जाता है, पांच बड़े बक्से।
पाँच बड़े बक्से।
तो पांच बड़े बक्से एक सेकंड में आ रहे हैं, तो पांच सेकंड में कितने आएंगे, पच्चीस बड़े बक्से।
पच्चीस पच्चीस
तो आपको ये देखना है एक ईसीजी स्ट्रिप में अगर इन केस रिदम जैसे ये है, इसमें रिदम इरेगुलर आ रही है, ठीक है, तो आपको देखना है एक रिदम स्ट्रिप निकालते हैं, उसमें उसमें देखेंगे पच्चीस बड़े बक्से, बड़े बक्सों में टोटल are are interval देखिए कितने हैं, ये पांच और ये पांच दस, तो पच्चीस दस को अपन ने दिया, हाँ, तो एक सौ बीस बीट्स पर मिनट आ गई इसकी हार्ट रेट।
into one twenty beat per minute.
समझ गया अच्छे से क्या करना है।
हम्म समझ गया।
जितने भी क्यू आर एस होते हैं, क्यू आर एस एक्चुअली denote करता है हार्ट रेट। क्यू आर एस जितने भी एक मिनट में जितने क्यू आर एस आएंगे वो उसकी हार्ट रेट होगी। अब एक मिनट अपन नहीं गिन सकते हैं, इसलिए अपन पांच सेकंड गिनेंगे। तो पांच सेकंड को अपन गिन के ट्वेल्व से डिवाइड कर देंगे। अब चूंकि एक सेकंड में क्या होता है, पच्चीस एम एम एक सेकंड में अपन को आते हैं पांच बड़े बक्से, तो पांच सेकंड में जाएंगे पच्चीस बड़े बक्से।
पच्चीस बड़े बक्से।
तो पच्चीस बक्सों में आपको देखना है पच्चीस बक्सों में कितनी इसके आर आ रहे हैं, क्यू आर एस आ रहे हैं, उतने क्यू आर एस को ट्वेल्व से डिवाइड कर दोगे, ए ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर दोगे तो उसकी हार्ट रेट आ जाएगी।
इरेगुलर रिदम में
आ गया का रिदम देख लिया अपन ने, फिर देख लिया रेट। अब ईसीजी में और क्या है, अब टोटल थोड़े से अपन देख लेते हैं ईसीजी में और क्या क्या चीजें होती हैं।
P R interval.
सबसे पहले अपन को एक पी वेव देखनी है, उसके बाद ये आर होगा तो पी आर इंटरवल देखना रहता है, उसके बाद क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स पे क्यू आर एस ड्यूरेशन देखना रहता है। ये जो क्यू से है वहां से एस तक, इसको बोलते हैं Q R S duration.
Q R S duration.
उसके बाद आते हैं अपन को
T
T नहीं, यहां से आएगा,
S T S T segment.
S T
ये होगा एस टी segment.
एक होता है QT interval,
Q T interval.
T के स्टार्ट होने क्यू टी इंटरवल, और एक होता है फिर टी वेव,
T wave P
फिर होता है टी वेव। जो यहां से क्यू स्टार्ट होती है और ये टी खत्म होती है, ये जो टोटल ड्यूरेशन होता है ना, ये टोटल ड्यूरेशन होता है वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन का, मतलब सिस्टोल का। अब मानते ना जो हार्ट हार्ट है, हार्ट में सिस्टोल और डायस्टोल होता है, तो सिस्टोल का ड्यूरेशन होता है ये, और डायस्टोल का ड्यूरेशन होता है ये टी से लेके पी तक, पी खत्म होने तक, यहाँ तक, वो होता है डायस्टोल। तो जो क्यू से स्टार्ट होने से टी तक खत्म होने का ये ड्यूरेशन लगभग लगभग अनचेंज होता है, हार्ट रेट से वरी नहीं करता। हार्ट रेट अगर बढ़ रही है तो भी इतना ही रहेगा, हार्ट रेट कम हो रही है तो भी इतना ही रहेगा। बाकी जो डायस्टोल का ड्यूरेशन है वही चेंज होगा, मतलब जो इसके बाद जो खाली जगह होती है ना वही ज्यादातर चेंज चेंज होती है।
क्यूटी इंटरवल सेम रहेगा मतलब सर।
हाँ, लगभग क्यूटी इंटरवल को बहुत ज्यादा वरी नहीं करता हार्ट रेट से। ठीक है, पी हो गया, क्यू आर एस हो गया, टी हो गया, इतनी चीजें अपन को देखनी है। अब अपन को ये देखना है इनमें क्या क्या देखना है। चलो आते हैं पी वेव पे। पी वेव क्या डिनोट करता है?
एट्रियल डीपोलराइजेशन
कुल मिला के जो एट्रिया है, राइट एट पी वेव के, ये हो गई पी वेव, ठीक है। पी वेव के अपन को डिवाइड कर लेते हैं दो पार्ट, एक होता है आगे का, एक पीछे का। आगे का डिनोट करता है लेफ्ट एट्रियम को, पीछे का डिनोट करता है राइट एट्रियम को। तो जो भी लेफ्ट एट्रियम में चेंजेस आएंगे वो इस वाले में दिखेंगे, जो भी राइट एट्रियम में चेंजेस आएंगे वो इस वाले में दिखेंगे। पी वेव के अपन को आ, चार जगह देखनी है, एक लीड वन में, एक लीड टू में, एक लीड ए वी आर में, एक लीड we one में। ये ध्यान रखना, अगर आप जैसे ही एक ईसीजी उठाते हो, ईसीजी में सबसे पहले आपने देखा रेट, फिर एक सबसे पहले आपने रिदम देख ली, फिर रेट देख ली, उसके बाद जब पी वेव पे देखना चालू हुए तो पी वेव आपको सिर्फ चार जगह देखनी है, एक लीड we one में, एक लीड वन में, to में, A V R में, we one में।
one two A V R और V
क्यों देखनी है? लीड वन में अगर पी वेव सिर्फ ये देखनी है अपन को, लीड लीड वन में पी वेव अपराइट है कि नहीं है, ठीक है। लीड we one में अगर पी वेव अपराइट ना होके इन्वर्टेड है तो इसके सिर्फ दो ही कारण हो सकते हैं। पहला कि ईसीजी की लीड उल्टी लगी हुई है, दूसरा पेशेंट को dextrocardia है,
dextrocardia.
उल्टे साइड पे
हार्ट उल्टे साइड है, ठीक है।
राइट।
इसके सिर्फ दो ही कारण होते हैं। तो आप सिर्फ ईसीजी देख के बिल्कुल एक सेकंड भी नहीं लगेगा, आपको बोल सकते हो कि लीड उल्टी लगी है, ठीक है। तो लीड उल्टी मतलब ये देखना कोई बहुत बड़ी बात नहीं कि आपने देख के ईसीजी बोल दिया सीधे लीड उल्टी लगी है। तो सीधे आप सबसे पहले लीड देखोगे, पहले ही आपको दिख जाएगा पी वेव उल्टी है। अब आपको डिफ्रेंशिएट करना पड़ता है कि लीड उल्टी लगी है कि हार्ट उल्टा है, ठीक है। तो इसमें है ना, फिर आते हैं अपन we one से लेके we six तक आपको देखना रहता है। dextrocardia का हम बताते हैं क्या दिखता है dextrocardia में।
जैसे अपन ने देखा था पहले we one से लेके we six तक क्या होता था, जो आर आर वेव की हाइट बढ़ती जाती थी और एस वेव की हाइट कम होती जाती थी। ये एक नॉर्मल पैटर्न था। dextrocardia में ऐसा नहीं होता। dextrocardia में बताते हैं कैसा दिखेगा। dextrocardia में V one, V two, V three, V four, V five ऐसा दिखेगा। मतलब लगातार ये है ना, एक एरो में उसका जो वोल्टेज है वोल्टेज लगातार कम होता जाएगा। क्यों कम होता जाएगा? क्योंकि लीड अपन लगाई है इस तरफ, हार्ट इस तरफ है, तो हार्ट से आप जितने दूर जाते जाओगे उतने लीड चेंज होती जाएंगी, मतलब उसका जो वोल्टेज है वो कम होता जाएगा। तो dextrocardia में आप देखो सबसे पहले लीड we one में, लीड वन में लीड वन में अगर T wave P wave inverted है, उसके साथ आप क्यू आर एस देख लो, क्यू आर एस का अगर ये पैटर्न मिल रहा है तो आप आंख बंद करके बोल सकते हैं इसको dextrocardia है। ठीक है, ये पैटर्न और किसी चीज में नहीं मिलता, सिर्फ dextrocardia में मिलता है। तो dextrocardia देखना भी ईसीजी में कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, एक सेकंड लगता है देखने में कि dextrocardia है। ठीक है, तो बहुत ज्यादा अपन आश्चर्यचकित हो जाते हैं कि देख के बता दिया सीधे उल्टा है हाथ। ठीक है, तो एक सेकंड से ज्यादा टाइम नहीं लगेगा उसको देखने में। और लीड उल्टी लगी है वो देखने के लिए तो फिर आपको पॉइंट वन सेकंड की जरूरत है। तो लीड वन में पी वेव इसलिए देखनी है कि पी वेव इन्वर्टेड है कि नहीं, सिर्फ यही क्या उसका उसकी मॉर्फोलॉजी नहीं देखनी, सिर्फ ये देखना है कि पी वेव अपराइट है कि इन्वर्टेड है। अब लीड ए we are में भी यही पैटर्न है। ए we are में पी वेव यूजली इन्वर्टेड होती है। अगर ये पी वेव अपराइट है तो भी लगभग लगभग यही है कि लीड उल्टी लगी हुई है या फिर उसको dextrocardia है। इन दोनों का रेसिप्रोकल चेंजेस दिखेंगे, है ना। लीड ए we are में पी वेव इन्वर्टेड ही होती है, अपराइट नहीं होगी। ये सिर्फ अपन को इन्वर्टेड और अपराइट देखने के लिए लीड वन और ए we are में देखना है पी वेव। अब आते हैं लीड टू और we one में। पी वेव की मॉर्फोलॉजी देखनी है तो आप लीड टू और lead
V one
V one, normal morphology होती है लीड टू की, ये पी वेव की मॉर्फोलॉजी यहां होती है, पी वेव की मॉर्फोलॉजी ये, ठीक है। ऊपर वाला पार्ट है लेफ्ट एट्रियम का, ए ऊपर वाला है राइट का, आगे वाला पीछे वाला है लेफ्ट का, ये राइट, ये लेफ्ट, ये राइट, ये लेफ्ट। अब आता है सिर्फ अपन को पी वेव जो चैम्बर है, एट्रियल चैम्बर एनलार्जमेंट हुआ है कि नहीं, एनलार्जमेंट देखना है। इस्कीमिक चेंजेस तो एट्रियम में दिखते नहीं है, तो अपन को सिर्फ एट्रियल एनलार्ज है कि नहीं वो देखना है। तो जब राइट एट्रियल एनलार्जमेंट होगा तब कैसा दिखेगा, राइट एट्रियल एनलार्जमेंट में ये एक पैटर्न मिलेगा, सिंपल सा दिख रहा है। इसमें राइट एट्रिया ये उठ गया है, लेफ्ट एट्रिया वैसी का वैसी रह गया है। ये we one में चेंजेस मिलेंगे, लेफ्ट एट्रियल एनलार्जमेंट। इसमें क्या मिलेगा, जो पीछे वाला पार्ट है वो उठ जाएगा, और यहां क्या मिलेगा, समझ में आ गया? अच्छे से देख लो, कोई कंफ्यूजन हो रहा है?
नहीं।
सिंपल सा है, आगे का पार्ट राइट एट्रियम बताता है, पीछे का पार्ट लेफ्ट एट्रियम बताता है। इसमें भी ऐसा ही है, जो ऊपर वाला पार्ट है वो राइट एट्रियम है, नीचे वाला पार्ट लेफ्ट एट्रियम का है। जो भी चीज एनलार्ज होगी वो बढ़ जाएगा। तो पी वेव में अपन को यही देखना है। पी वेव अपन को पी वेव देखने के लिए अपने पास पॉइंट वन सेकेंड होते हैं। पॉइंट वन सेकेंड में आपने जैसे ईसीजी उठाई, रिदम रेट देखने के बाद पी वेव पे नजर आई, लीड we one में पी वेव देखी, लीड we one में अपराइट है, एवीआर में इन्वर्टेड है, तो वहां से हटक गया। सिर्फ लीड टू और we one में देखा कि मॉर्फोलॉजी नॉर्मल है कि नहीं, अपना एट्रिया खत्म हो गया।
टू और we one में देखना है।
अब आते हैं P R interval. Normal P R interval कितना होता है?
Point one two.
दिमाग नहीं लगाना, नॉर्मल पीआर इंटरवल होता है एक बड़ा बक्सा, ठीक है, एक बड़ा बक्सा है नॉर्मल पीआर इंटरवल। एक से लेके कितना हो सकता है ये? ऑलमोस्ट जो तीन छोटे बक्से हैं ना, तीन छोटे बक्सों से लेके छह छोटे बक्स छह छोटे बक्सों से हो सकता है ये लगभग लगभग, लेकिन मोटे मोटे तौर पे एक बड़ा बक्सा होता है पीआर इंटरवल। अब पीआर इंटरवल का सिग्निफिकेंस क्या है? पीआर इंटरवल यूजुअली तो जो है ना कम हो सकता है और बढ़ सकता है। जब कम होता है तो दो सिंड्रोम है, एक होता है एलजीएल सिंड्रोम और एक होता है डब्ल्यूपीडब्ल्यू सिंड्रोम। बहुत रेयर सिंड्रोम है जो कि एलजीएल जो सिंड्रोम होता है, एलजीएल सिंड्रोम नॉर्मल सिंड्रोम है, मतलब इसमें पेशेंट को कोई सब तकलीफ नहीं होती है, सिर्फ उसका पीआर इंटरवल शॉर्ट दिखेगा आपको। पीआर इंटरवल बहुत तीन तीन जो छोटे बक्से हैं ना उसके आसपास दिखेगा, उससे भी लगभग लगभग कम दिखेगा। तो एलजीएल सिंड्रोम के पेशेंट आपको बहुत कॉमनली मिल जाएंगे, असिम्टोमेटिक होते हैं, करना कुछ नहीं रहता। सिर्फ एलजीएल सिंड्रोम के जो पेशेंट होते हैं उनके आप जो प्री एनेस्थेटिक चेकअप होता है, प्री एनेस्थेटिक चेकअप उसके लिए आते हैं। मतलब आप नॉर्मल ईसीजी कराने आएंगे, आपने देखा पीआर इंटरवल कम है, तो उनको एक एडवाइस देनी पड़ती है कि आप जो प्री एनेस्थेटिक दोगे तो उसके लिए एट्रोपिन नहीं देना है। ये पेशेंट को अगर एट्रोपिन देते हैं तो ये इसको सुप्रावेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया होने के चांस ज्यादा रहते हैं। तो इन पेशेंटों को जब भी आप कोई एनेस्थीसिया देंगे तो प्री एनेस्थेटिक जो मेडिकेशंस हैं एट्रोपिन वो नहीं देना रहता उसमें। इसमें होगा कुछ नहीं, बस शॉर्ट शॉर्ट पीआर इंटरवल मिलेगा, उसके अलावा कुछ नहीं मिलता उसमें। डब्ल्यूपीडब्ल्यू सिंड्रोम एक अलग सिंड्रोम होता है, अरिथमिया पैदा कर देता है। शॉर्ट पीआर इंटरवल होता क्यों है?
जैसे ये एस ए नोड है, एस ए नोड से कंडक्शन आता है एवी नोड में, एवी नोड से क्या होगा, बंडल ऑफ his और फिर पुरकिंजे फाइबर, ये पूरे हार्ट का कंडक्शन कराते हैं, ठीक है।
कंडक्शन।
तो एस ए नोड से एवी नोड में कंडक्शन जाता है, ये ये कराता है पीआर इंटरवल। मतलब यहां से आने में, यहां से जो इतना टाइम लग रहा है ना, वो डिनोट करता है पीआर इंटरवल। अब इसमें क्या होता है, पेस मेकर अगर एस ए नोड की जगह यहां कहीं होगा तो क्या होगा, जल्दी से एवी नोड जल्दी से एवी नोड तक पहुंच जाएगा। अब जल्दी से एवी नोड तक पहुंच जाएगा तो पीआर इंटरवल अपने आप से कम ही हो जाएगा। यही सिग्निफिकेंस होता है डब्ल्यूपीडब्ल्यू सिंड्रोम में। डब्ल्यूपीडब्ल्यू सिंड्रोम में क्या होता है, एक अलग से पेसमेकर पैदा हो जाता है हार्ट के अंदर, जो अपने आप अपनी बीट पैदा करने लगता है। तो कई बार ये बीट कर पैदा करता है, कई बार ये बीट पैदा करता है, तो हार्ट रेट क्या है, इरेगुलर हो जाती है। कभी ये पैदा कर रहा है, कभी ये पैदा कर रहा है, एक दूसरे में कॉम्पिटिशन हो रहा है, ठीक है। और होता क्या है कि जब एक बार ये पैदा कर देगा तो कुछ देर के लिए ये सुन हो जाएगा। ऐसा नहीं होगा कि दोनों एक साथ बीट कर दें। जब एक बार चला गया, जब तक ये खत्म नहीं कर सकता दूसरा नहीं एंट्री हो सकता, मतलब वन वे है।
वन वे है।
एक ने अगर एंट्री ले ली तो जब तक ये पूरी साइकिल नहीं पैदा कर लेगा तब तक ये एंट्री नहीं ले सकता।
दूसरा नहीं आएगा।
तो इन दोनों में लड़ाई होती रहती है कुल मिला के। <laughs> हाँ, कौन कौन कर रहा है, तो उसके चक्कर में पेशेंट को, तो अभी पेशेंट आया था कुछ दिन पहले सुप्रावेंट्रिकुलर टैकीकार्डिया का, है ना, जिसको अपन ने वो दिया था डिल्टियाज़ेम इंजेक्शन, तो वो भी ऐसे ही था।
फिर जल्दी जल्दी। हाँ जी। लेडीज थी।
हाँ, तो ये पेशेंट वही आते हैं जिनको क्या है, एकदम से नॉर्मली रहेंगे, वो नॉर्मली यही कंडक्शन होता रहेगा, सिर्फ अपन को दिखेगा बीच बीच में, लेकिन कभी भी वो एक्साइटेड हो जाएगा, वो खुद अपनी धड़कन पैदा करने लगेगा। तो ये हो गया। जब बढ़ जाता है, बढ़ जाता है कब, हार्ट ब्लॉक में, जो
ब्लॉक में कंडक्शन डिले होता है।
टाइप वन होता है। टाइप वन जो जो होता है ना atrioventricular block, A V block जो होते हैं तीन टाइप के होते हैं, type one, type two, type three. तो टाइप वन जो होता है उसमें आता है सिर्फ पीआर इंटरवल प्रोलॉन्ग हो जाता है। टाइप वन में क्या होता है, जो यहाँ से यहाँ तक के जो जाने वाला कंडक्शन है ना, इस कंडक्शन के ऊपर की जो सीथ है, सिर्फ सीथ खराब होती है, सीथ का डैमेज है, इसलिए सिर्फ कंडक्शन डिले हो जाता है, तो पीआर इंटरवल थोड़ा सा बढ़ जाता है। तो पीआर इंटरवल का सिग्निफिकेंस समझ में आ गया। नॉर्मल पीआर इंटरवल आपको मोटे मोटे तौर पे देखना है कि एक बड़ा बक्सा है, एक बड़े बक्से से अगर ज्यादा आ रहा है तो बढ़ा हुआ है, एक बड़े बक्से से अगर बहुत ज्यादा कम लग रहा है, तीन से भी कम क्या आ रहा है, तो शॉर्ट पीआर इंटरवल है। ये हो गया खत्म, ये हो गया खत्म। Q R S duration, Q R S duration कितना होता है,
वन टू तीन डब्बे
दो से तीन डब्बे, छो, छोटे डब्बे, point zero eight to point one two, ठीक है।
मैक्सिमम तीन बड़े डब्बे हैं, तीन तीन जो छोटे डब्बे होते हैं ना, तीन छोटे, एक छोटा डब्बा कितने का है, पॉइंट जीरो फोर सेकंड का, तो तीन डब्बे कितने हो गए, पॉइंट वन टू सेकंड के।
Zero point four.
तो तीन डब्बे हैं, इससे कम ही कम होता है, इससे ज्यादा नहीं होता, ठीक है। अगर तीन डब्बों से नॉर्मल कम आ रहा है तो नॉर्मल है, अगर इससे बड़ा हुआ है तो उसको बोलते हैं prolong Q R S duration. Prolong Q R S duration के बहुत सारे कारण हैं। आपको पता है क्यूआरएस जो बताता है एस ए नोड से A V node, A V node से बंडल ऑफ his. अब ये जो है कंडक्शन इतना बड़ा जाना है, यहां से यहां तक पहुंच गया पीआर इंटरवल। अब क्यूआरएस में क्या है, पूरा ये कंडक्शन होना है, यहां से बंडल ऑफ his जाएंगे, यहां से लेफ्ट लेफ्ट बंडल जाएगा, यहां से राइट बंडल जाएगा, फिर लेफ्ट बंडल दो भाग में डिवाइड हो जाएगा, लेफ्ट इंटीरियर और लेफ्ट पोस्टीरियर। फिर यहां से पुरकिंजे फाइबर जाएंगे, ये पूरे उसमें सप्लाई करेंगे। तो इनमें कहीं पे भी ब्लॉकेज आएगा तो इसमें क्यूआरएस ड्यूरेशन बढ़ जाएगा। तो क्या हो सकता है, अगर ये लेफ्ट बंडल में ब्रांच आए, ब्लॉक आ गया तो उसको बोलते हैं एलबीबीबी, राइट में ब्लॉक आ गया तो आरबीबीबी, लेफ्ट एट्रियम ये अगर इन दोनों पे आता है तो उसको हेमी ब्लॉक बोलते हैं, कंप्लीट नहीं है। Left atrium, left anterior hemi block और लेफ्ट पोस्टीरियर हेमी ब्लॉक। समझ में आया?
जी।
दो दो फाइबर हैं, एक लेफ्ट की तरफ जाएगा, एक राइट की तरफ जाएगा।
एक राइट की
लेफ्ट आगे दो में डिवाइड हो जाता है, लेफ्ट एंटीरियर और लेफ्ट पोस्टीरियर।
Left anterior, left posterior,
posterior.
इनमें अगर इनमें ब्लॉक होता तो left bundle branch block, right bundle branch block, left anterior hemi block और left posterior hemi block.
left posterior.
ये चार टाइप के ब्लॉक है जिसमें क्यूआरएस ड्यूरेशन बढ़ जाएगा। इसमें क्या क्या ecg changes मिलते हैं वो थोड़ा सा डिफिकल्ट है, उसके लिए तो एक अलग क्लास लेनी पड़ेगी, वो बहुत बड़ा क्राइटेरिया उसका। लेकिन अपन को सिर्फ अभी ड्यूरेशन की बात करना है, ड्यूरेशन में क्या क्या देखना है और क्यों हो जाता है ये ड्यूरेशन। क्यूआरएस ड्यूरेशन हो गया, एसटी segment हो गया। एसटी segment हमने पिछली क्लास में बताया था, जो एक्यूट एमआई है उसी में रोल है उसका। एक्यूट जो acute coronary syndrome, acute coronary syndrome में क्या आएगा, unstable angina, N S T M I, S T elevated M I. तीनों में हमने बता दिया था एसटी segment का रोल क्या होता है। एसटी segment पता कैसे चलते हैं, जो पीआर segment है उसकी बेस लाइन से। ये जो पीआर segment है इसकी बेस लाइन देखते हैं, उससे अपन डिनोट करते हैं कि एसटी segment कहाँ पे है। एसटी segment डिप्रेशन हो रहा है तो कैसा दिखेगा, ये नीचे जाएगा, ये ऐसा दिखेगा S T segment depression. S T segment elevation होगा तो ये ऐसा दिखने लगेगा, ठीक है, बस डिप्रेशन होगा या एलिवेशन होने लगेगा। तो ये दोनों चीजें हैं, ये अनस्टेबल एंजाइना का बताएगा, ये एक्यूट एमआई में एसटी एलिवेटेड एमआई में आएगा।
अच्छा, एस टी segment हो गया। एस टी segment के बाद क्यूटी इंटरवल देखते हैं, ठीक है। क्यूटी इंटरवल का एक्चुअली सिग्निफिकेंस ज्यादातर मेडिसिन के साथ है। कई पी क्यू आर, जो क्यू से लेके टी तक का इंटरवल है, क्यूटी इंटरवल, ये भी मोटे मोटे तौर पे दो बड़े बक्सों से होता है, दो बिग बॉक्स है ना, दो बड़े बक्सों के बराबर होता है। ये दो बड़े बक्सों से अगर बहुत ज्यादा दिख रहा है तो मतलब बढ़ा हुआ है। क्यूटी इंटरवल प्रोलोंगेशन जो एक साइन होता है, ये साइन होता है अरिथमिया का। पेशेंट अगर पेशेंट बहुत प्रोन होता है अरिथमिया होने के चांसेस। कई मेडिसिन होती हैं जो कि क्यूटी इंटरवल प्रोलोंग वाले पेशेंटों में अरिथमिया पैदा कर देती है। तो बहुत सारी, अगर ये ईसीजी आ रहा है तो कुछ मेडिसिन है पर्टिकुलरली, जैसे न्यूअर जो एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग्स हैं, बहुत सारी जो न्यूअर एंटीबायोटिक्स हैं, और ये जो है अरिथमिया पैदा कर सकती है, तो उनमें अपन को पहले देने के पहले एक ईसीजी देखना लगता है। ईसीजी में देखना पड़ता है कि क्यूटी प्रोलोंगेशन है कि नहीं। अगर आपने देखा होगा पहले क्या होता है, एक अपन ब्लाइंडली अगर ने मेडिसिन दे दी, अब सौ में से एक पेशेंट का सडन डेथ हो गई, सडन डेथ का कॉज ही नहीं पता चला। तो ऐसे पेशेंटों के लिए जरूरी है कुछ मेडिसिन हैं, वो मेडिसिन अपन को पर्टिकुलरली उन पेशेंटों को नहीं देनी रहती जिनका क्यूटी प्रोलोंगेशन है। पहले सिसाप्राइड, मोजाप्राइड जैसे एंटासिड है, पहले ये सिसाप्राइड मोजाप्राइड बहुत यूज होती थी, फिर देखा कि एकदम से कोई सडन डेथ की हिस्ट्री आने लगी, फिर उन देखो उन पेशेंटों में देखा अपन ने कि जिनका क्यूटी इंटरवल प्रोलोंगेशन था उन पेशेंटों में ये एकदम से अरिथमिया पैदा कर सकती है और सडन डेथ के चांसेस रहते हैं। अपन ने देखा होगा कि पेशेंट कई पेशेंट अपन नॉर्मल एंटीबायोटिक देते हैं, किसी को कुछ नहीं होता, एक आध पेशेंट एकदम से सर एंटीबायोटिक देने से एक्सपायर भी हो सकता है, सुना हुआ रहता है, तो उनका कारण भी यही रहता है, है ना। तो कोई भी आप जो एक बेसिक रूल है, अगर आप एडमिट कर रहे हो कोई पेशेंट को और आपको लॉन्ग टर्म में आपको उसको एडमिट करके रखना है, थोड़ा पेशेंट सीरियस है, तो उसका एक ईसीजी तो कराना करना ही है, भले चाहे उसको कोई प्रॉब्लम नहीं हो हार्ट से रिलेटेड। एक बेसिक ईसीजी देखना है, बेसिक ईसीजी में कोई क्यूटी प्रोलोंगेशन या कोई एबनॉर्मेलिटी तो नहीं है, क्योंकि अपन को बहुत सारी एंटीबायोटिक बहुत सारी चीजें देनी है नहीं उसमें, तो अपन को सब चीज देखनी रहेगी कि एकदम से सडन डेथ तो नहीं हो जाएगी। तो कोई भी पेशेंट अगर हॉस्पिटलाइज हुआ है तो उसका एक ईसीजी हॉस्पिटलाइज हुआ है और पेशेंट थोड़ा सा सिक है, आईसीयू केयर की जरूरत है, तो उसका एक ईसीजी तो करना ही करना है, विदाउट कोई उसको कार्डियक प्रॉब्लम हो या ना हो। टी वेव टी वेव का भी रोल जो है एक्यूट एमआई में ही होता है, है ना। टी वेव है, टी वेव नॉर्मली जो है अपराइट होती है, Unstable angina, non S T elevated M I या एक्यूट एमआई के लास्ट में ये टी वेव टेंटेड हो सकती है एक्यूट एमआई में, या टी वेव बाईफेजिक भी हो सकती है, या टी वेव इन्वर्टेड भी हो सकती है, ठीक है। तीनों चीजें हो सकती हैं। ये तीनों साइन जो होते हैं ये एस्कीमिया के साइन है, मतलब पेशेंट को जो ब्लड सप्लाई है हार्ट की वो कम हो रही है।
क्यों रह गया सर?
क्यू और टी का ही बता दे रहा है। अब ये क्यू वेव है और टी वेव है, ये दोनों ऐसी हैं कि कई बार कंडीशन ऐसी आती है, कई बार नॉर्मल भी मिल जाती है। नॉर्मली कहाँ कहाँ मिल सकती है ये देखना अपन को। क्यू वेव है, Q wave normally lead V one, A V R और लीड थ्री, इनमें अगर मिल रही है तो ये नॉर्मल भी हो सकती है। लीड we one में क्या होता है, बहुत स्मॉल स्मॉल are होता है और फिर एस हो जाता है। ये स्मॉल are कई बार दिखता ही नहीं है, तो पेशेंट अपन को ऐसे ही समझ में आता है क्यू वेव जैसा। ए वी आर में नॉर्मली क्यू वेव ही मिलती है, आर आती नहीं है। लीड थ्री है, लीड थ्री बहुत ही नॉन स्पेसिफिक है, उसमें फिफ्टी परसेंट से ज्यादा तक उसमें क्यू वेव मिलती है, ठीक। तो ये तीनों नॉर्मल पैटर्न है, ये एबनॉर्मल नहीं है। वैसे तो क्यू वेव हमने देखा, क्यू वेव डिनोट्स करती है हार्ट नेक्रोसिस को, मतलब हार्ट खराब हो गया है वहां का एरिया, लेकिन इन तीन केसेस में नॉर्मली भी मिल सकती है क्यू वेव। अब टी वेव देखा, टी वेव अपन ने देखा, टी वेव यूजली क्या होती है, अपराइट, ठीक है, लेकिन टी वेव इन्वर्टेड भी मिल सकती है कई नॉर्मल कंडीशन में, ठीक है। अब ये नॉर्मल फिजियोलॉजिकल कंडीशन क्या क्या हो सकती है, पहला लीड ए वी आर में मिलेगी, दूसरा लीड थ्री में, तीसरा लीड we one से लेके we three तक। ये नॉर्मल कंडीशन है, इनमें टी वेव मिल सकती है इन्वर्टेड। ए वी आर में तो इन्वर्टेड हमेशा ही मिलनी है। लीड थ्री में टी वेव इन्वर्टेड मिल सकती है। लीड थ्री में अगर टी वेव इन्वर्टेड मिल रही है तो पेशेंट को डीप इंस्पायर करने के बाद फिर से ईसीजी करनी है, उसमें अपराइट हो जाती है, है ना। लीड we one से लेके we three तक टी वेव इन्वर्टेड मिल सकती है, नॉर्मल पैटर्न है, किसी को भी मिल सकती है, नॉर्मल नहीं मानी जाएगी। इसके अलावा भी टी वेव है, टी वेव इन्वर्टेड डिफ्यूज में मिल सकती है। कई अलग दूसरी दूसरी कंडीशन होती है, हार्ट के अलावा अलग कंडीशन है, उसमें भी टी वेव इन्वर्टेड मिल सकती है नॉर्मल अलग अलग लीडों में। उसमें क्या क्या कंडीशन आती है, पहली होती है एनीमिया। एनीमिया की कंडीशन में पूरे हार्ट को इस्कीमिया मिलेगा तो पूरे हार्ट में सभी लीडों में टी वेव इन्वर्टेड मिल सकती है। दूसरा कोलेसिस्टाइटिस, पैंक्रियाटाइटिस, गैस्ट्राइटिस, इन तीनों कंडीशन में जो इंफीरियर लीड है टू थ्री एवीएफ, क्योंकि क्या होता है ये जो हार्ट की नीचे की वॉल है इंफीरियर वॉल, उसी से कनेक्टेड होता है डायफ्राम। थोड़ा सा भी डायफ्राम का इरिटेशन होगा तो इन इनमें टी वेव इन्वर्टेड मिलने लगेगी। तो कोलेसिस्टाइटिस, पैंक्रियाटाइटिस, गैस्ट्राइटिस तीनों कंडीशन में टी वेव इन्वर्टेड मिल सकती हो, जरूरी नहीं है कि हार्ट से रिलेटेड कंडीशन हो। फीमेल में कंडीशन होती है फाइब्रॉइड, ओवेरियन सिस्ट, इन इन कंडीशन में भी टी वेव इन्वर्टेड मिलती है।
और क्लिनिकली कोरिलेट करना पड़ेगा।
क्लिनिकली कोरिलेट करना पड़ेगा कि हार्ट जो टी वेव इन्वर्टेड अकेली मिल रहा है और कुछ नहीं मिल रहा है, तो आपको क्लिनिकली कोरिलेट करना पड़ेगा कि उसको कुछ चेंजेस हैं कि नहीं है।
ठीक, अपना BASICS OF ECG हो गया कि ईसीजी आपको पास मिला है तो आपको उस ईसीजी में क्या क्या चीजें देखनी है और उनका सिग्निफिकेंस क्या क्या है। ठीक है, सबसे पहले आपको देखना है रिदम, साइनस है कि इरेगुलर है। सेकंड नंबर पे देखना है रेट कैसी है। रेट कैसे निकालोगे, नॉर्मल अगर साइनस में है तो ये बहुत आसान है, और अगर इरेगुलर है तो भी बहुत ज्यादा दिमाग नहीं है तो भी आसान है।
इरेगुलर है तो S Q R S
ठीक, रेट, रिदम और रेट हो गई। उसके बाद पी wave की मॉर्फोलॉजी देखोगे, पी वेव लीड टू और one two और
P wave one two और A V R V one
और
एवीआर और we one में
V one
V one
देखोगे। उसके बाद पी के बाद देखना है P R interval, फिर क्यू आर एस देखना है, फिर क्यू R S के
P R interval, फिर S T segment,
S T segment
बाद एस टी segment देखना है, क्यू टी
Q T interval
Q T interval.
interval देखना है और टी वेव देखना है।
देखना है, टी वेव और देखना है।
ठीक।